नमस्ते दोस्तों, आ, मेरा नाम डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, मैं consultant in thoracic surgery Tata hospital Mumbai. आज का अपना जो बात करने का टॉपिक है वो importance of surgery in lung cancer. कोई भी कैंसर हो, कोई भी सॉलिड मैलिग्नेंसी होता है, उसके कुछ स्टेजेस होते हैं, one, two, three and four. So अगर लेमैन टर्म में अगर मैं इसको क्लासीफाई करने का चाहूँ तो अर्ली बोल सकते हैं, लोकली एडवांस्ड या तो stage four that is metastatic, ऐसे हो सकता है। So it is important to diagnose any malignancy in an earlier stage. इसका मतलब है कि जितना जल्द के स्टेज में कैंसर का डायग्नोसिस हो उतना बेटर आउटकम होता है। अभी जहाँ तक सवाल है अर्ली स्टेज में डायग्नोज करने का, सो लंग कैंसर के कुछ सिम्टम होते हैं, जैसे खांसी, कभी-कभी खांसी में खून आना या सांस लेने में तकलीफ होना, वेट लॉस, कुछ हाई रिस्क फीचर होते हैं। अगर ये सब सिम्टम किसी पेशेंट को जो कि स्मोकर है या तो जिनके फैमिली हिस्ट्री में लंग कैंसर है, इनमें ये सब सिम्टम आते हैं तो as early as possible hospital में कंसल्ट करना चाहिए। डायग्नोज करने के कुछ इन्वेस्टिगेशन होते हैं। पहले तो इमेजिंग, जैसे कि सीटी स्कैन या पेट स्कैन करना पड़ता है, फिर बायोप्सी। एक धारणा है कि बायोप्सी करने पे कैंसर का स्टेज बढ़ सकता है या कैंसर फैल सकता है, ये बहुत गलत है। डायग्नोसिस का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि ट्यूमर कौन से टाइप का है, जिसके लिए बायोप्सी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो बायोप्सी से कैंसर फैलने का कोई रिस्क नहीं होता है। बायोप्सी बहुत ज़रूरी है किसी भी कैंसर को डायग्नोज करने के लिए। बाद में पेट स्कैन होते हैं, ब्रेन का एमआरआई किया जाता है। अगर इन सब में बीमारी अर्लियर स्टेज में है, जैसे कि वन टू में है या सपोज थ्री में भी है, तो भी क्योर पॉसिबल है। क्योर के लिए ऑपरेशन किया जाता है अर्लियर स्टेज में, थोड़ा एडवांस्ड है तो कीमोथेरेपी देकर फिर ऑपरेशन किया जाता है। सपोज पेशेंट फिट नहीं है या बीमारी थोड़ी ज़्यादा एडवांस्ड है तो अदर ट्रीटमेंट मोडालिटीज़ हैं जैसे कीमोथेरेपी एंड रेडिएशन। बट अगर स्टेज थोड़ा बढ़ जाता है, जैसे कि स्टेज फोर में आ जाता है या पेशेंट फिट नहीं है इन सब ट्रीटमेंट के लिए, सो अपने पास दूसरे ट्रीटमेंट मोडालिटीज़ हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि we can not give a treatment, but better that diagnosis is made in an earlier stage. बीमारी जल्दी के स्टेज में पता चले तो आउटकम ज़्यादा बेटर होता है। जहाँ तक SURGERY का अ, सवाल है लंग कैंसर की, सो वो या तो चीरा देकर किया जा सकता है या तो दूरबीन से किया जा सकता है। दोनों के ऑन्कोलॉजिकल आउटकम, जैसे ज-, मतलब जो सर्वाइवल में आउटकम है उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है।
SURGERY का जो कॉम्प्लिकेशन है वो ज़्यादा नहीं है। Earlier the stage better the outcome as I already told you. उसका अगर मैं लेमैन टर्म में बोलना चाहूँ तो अर्लियर अगर डायग्नोसिस हुआ, पेशेंट हैज़ अंडरगॉन SURGERY, तो पाँच साल का जो सर्वाइवल हम देते हैं वो अराउंड सेवेंटी टू एटी परसेंट है, जो कि सिग्निफिकेंटली गुड है। सो, इसीलिए अगर सिम्टम है, patient high risk characteristic features हैं, जैसे स्मोकिंग हो गया या पहले प्री एग्जिस्टिंग कोई लंग कंडीशन है या family history of lung cancer है, सो आपको जल्दी से जल्दी किसी क्लिनिशियन या किसी अच्छे हॉस्पिटल में जाके कंसल्ट करना ज़रूरी है। इन्वेस्टिगेशन, ऑपरेशन और उसके बाद आउटकम बेटर है एंड ऑब्वियसली सर्वाइवल बहुत बेटर है। जहाँ तक SURGERY का सवाल है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि SURGERY या तो चीरा देके या तो दूरबीन से किया जा सकता है। जो कॉम्प्लिकेशन जैसे पोस्ट ऑपरेटिव रिकवरी का मैं बताता हूँ, सो अगर सो राइट साइड में तीन लोब होते हैं लंग में, लेफ्ट साइड में दो होते हैं। जिस भी लोब में या जिस भाग में ट्यूमर है वो भाग निकाला जाता है। उसके अगल-बगल छोटे-छोटे नोड होते हैं, वो नोड भी निकाले जाते हैं, क्योंकि कैंसर जब फैलता है तो पहले लोब जैसे कि लंग के बाद वो छोटे-छोटे नोड जो होते हैं लंग के पास उसमें जाता है, तो लोब उसके साथ-साथ नोड निकाले जाते हैं। यूजुअली हॉस्पिटल स्टे जो होता है पाँच से छः दिन का होता है। 90 टू 95% ऑफ पेशेंट पाँच दिन में रिकवर हो जाते हैं और हम उनको घर पे डिस्चार्ज कर देते हैं। कोई ज़्यादा पेन वगैरह जो होता है उसके पेन मेडिकेशन के साथ डिस्चार्ज किया जाता है और कोई ज़्यादा मेडिसिन नहीं दिए जाते हैं इमीडिएट पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में। उसके बाद पेशेंट को हम दस या बारह दिन बाद बुलाते हैं, जो भी हमने निकाला है कैंसर उसका, उसका पैथोलॉजी रिपोर्ट देखते हैं। उस रिपोर्ट के हिसाब से एक फाइनल स्टेज डिसाइड किया जाता है और फिर उस स्टेज के हिसाब से हम डिसाइड करते हैं कि पेशेंट को कोई फर्दर ट्रीटमेंट चाहिए कि नहीं चाहिए, जैसे कीमोथेरेपी हो गया या रेडिएशन थेरेपी हो गया, या बहुत केसेस में कोई और फर्दर ट्रीटमेंट नहीं लगता है। तो ये बोलने का सारांश ये है कि डायग्नोसिस इन अर्लियर स्टेज अच्छा आउटकम है, SURGERY करने के कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन या पुअर आउटकम नहीं है। पाँच से छः दिन तक का hospital stay, then you can go home, you can go back to your routine work after two weeks of SURGERY. So आप अपने जो भी आप दिनचर्या थी या जो आप काम करते थे, दो से तीन वीक तक आप ऐसे रिकवर हो जाते हो इस SURGERY के बाद कि आप अपने नॉर्मल काम को वापस से ज्वाइन कर सकते हैं।